आप देख रेए शिब जनतावास भारत पर तस्वीर है ये वापी के जंडा चोक की तस्वीर है जहाँ पर पिलर गिराये जा रहे है ब्रीच के यह तस्वीर देख रहे सिप जनतावास भारत पर जन हित के लिए कि यहां से जो है ट्रापिक की समस्या खड़ी हो सकती है इसलिए जरूरत है तो यहां से जाए इस प्रकार की बात कहना गलत नहीं होगा फाटक की ओर जाने के लिए जो है वो रास्ता खुला है लेकिन वापी टाउन बजार में आने के लिए जो है जंडा चोक से वो रास्ते को बंद किया गया है आप तस्विर देख रहे हैं सिर्फ जनतावाज भारत पर कि जंडा चोक की ओर से जो वापी टाउन बजार में जो जाने का रास्ता है उसे बन कर दिया गया है लेकिन गोल कोईन को होकर फाटक की तरफ आप जा सकते हैं लेकिन बाजार में जाना हो वापी टाउन के तो उसको आपको कोस्टल रोड पे से जाकर घुम कर जाना पड़ेगा वापी का ब्रीज जो है वो 140 करोड के करीब बनने वाला है और उसका काम जो है वो स्पीड से चल रहा है वो दीख भी रहा है इस प्रकार की तस्विर सामने आ रही है एक तरफ ब्रीज को तोड़ना चल रहा है तो दुसरी तरफ जो है उसके ब्रीज के पिलर बनाये जा रहा है जल्द से जल्द पूरा हो जाएगा इस प्रकार की बाते सामने आ रहे है देड़ साल का इसका क्राइटेरिया है बन जाने का लेकिन कहा जा रहा है कि ये उससे भी जल्दी बनेगा और वापी वासियों के लिए जो है एक नई सोगात मिलेगी और ट्राफिक की समस्या हल होगी बीरो रिपोर्ट जन्तावास भारत